23 and 19 feet house plant design plant design start कने से पहले हम यहाँ पर इसका जो आउटसाइड वाल हम इससे मार्क करेंगे ठीके पहले तो इसमें हम विंडो और डोर पोवाइड करेंगे और थोड़ा साब को लो बाजेट का यहाँ पर प्लान मिल जाएगा ठीके तो विलेज एरिया का डिजाइन है अगर आप गाउ में छोटा सा प्लॉट के उपर बिल्डिंग प्लान बनाना चाहते हैं विदाउट स्टेयर हमने यहाँ पर इसको पोवाइड किया है ठीके नेक्स्ट हम आउटसाइड पर इसको पोवाइड किय है इसका जो उआ बिवींडो दिखें वो भी हमने जस्ट है कि यहां पर करेंक्स साइट पार और पार एक है वंतिलिकर ओ के पर हमदोध्य करेंगे अंधर भी दोर क्रुएट करेंगे यहाँ पर दी वन यहां पर हम टोर क्रियेट करेंगे डी यहां पर भी डी और यहां पर हम उइन्डो क्रियेट करेंगे ठीक है तो टोर विंडो यहां पर 4 फिट या 3 फिट 6 इंच वाई विंडो उसकर से ठीक यहां मेन केट चुआ आएगा यहां पर आपका कम ज़्यादा जगा लगएगा तो आप फ़र गेट क्लॉप्सिबल गेट ओके सीजी तो यहां पर गेट यूस किजिए एंटी इधर रहेगा तो स्टार्ट करेंगे कैसे 23 इंटू 19 is equal to 437 स्क्वार फीट एरिया ठीक है तो इसके बाद इसका जो कॉलूम हम यहां पर देखें ऐसे ऐसे यहां पर पोवाइट करेंगे 10 is by 10 is का कॉलूम हम ऐसे यहां पर क्येट करेंगे तो कॉलूम क्येट करने के बाद हम इसका जो डीटेलिंग यहां पर क्येट करेंगे तो कॉलम 10 x 10 ओके यहां पर फोन नंबर्स 12 mm का बार आप या रेन्फोर्स्मेंट या सिरिया यहां पर आप यूज किए ठीके तो यहां पर जो है स्टारिंग में अन्हाने के बाद यहां पर एक ट्वाइंग एरिया तो डिस्टेंस 10 feet 4 inch ओके तो यहां पर जैसे कॉलम हमने पोवाइट क्या है यहां पर जस्ट हम ऐसे दिखाएंगे इसका जो डिस्टेंस है 7 feet 9 inch okay यहां पर किचेंगे तो यहां पर जाद दिखाएंगे तो यहां पर बाद प्लस अब्स प्रश्ट इन यहां पर 5 feet and 7 feet 9 inch area ठीक है इसके बाद यहां पर बेड्रूम यहां पर बेड्रूम तो इसका दिस्टेंस 11 feet 3 inch and 10 feet or either 10 feet 6 inch and 10 feet तो यहां पर बेड्रूम 1 and bedroom 2 okay इसका जो अउट शीच वां पीन्च वां पैज़ शीचच वां पाद और इन्स वां पाद इन्स वां ठीक है तो इसका टूटल कॉस्ट आप में देखा है इधार हम कॉस्ट दिखाएंगे इसका बिल्डिंग का कॉस्ट बिल्डिंग कॉस्ट जो खड़ चाहिए आप इधर देखिए तो आपको अगर सिंपिल घर बनाना है तो आपको सिक्स लाक के अंदर सिक्स लाक ब्लास यहाँ पर खड़ चाहिए ठीक है तो यहाँ पर आपको क्या क्या चाहिए एक सीमेंट ओके टू वान टू रेनफोर्समेंट इसका मतलब सीरिया ओके थ्री सेंट इसका बालू ओके फोर को सेग्रिगेट और गिट्टी ओके फाइव जो है लेवर तो सीमेंट इसका जो है इहाँ पर मिनिमाम आपको गूप और इसके साथ कॉलों इसका जो ब्रीक वार्ग प्लास्टरिंग इंक्लूडिंग जो सीमेंट इहाँ पर आपको लागेगा 300 बैक्स रेइंफोर्स्मेंट आपको इहाँ पर यूज होगा 1.522 टोन ओके और सैंट इहाँ पर आप लोगा लागेगा 1.3 CFT कोर्स एक लिगार आपको इहाँ पर 600 ब्लास CFT आपको लागेगा लेबर आपको पर स्कॉर फीट आईज तो आप इंटू कर दिए 437 इंटू टोटल प्लास्टरिंग 230 रूफिस पर स्कॉर फीट तो इससे आपको टोटल कॉस्ट यहाँ पर मिल जाएगा ठीक है तो ऐसे करके आप इसमें कर सकते हैं इसको बाद ब्रीक ब्रीक्स ब्रीक्स कितना नम लगेगा इसका जो है तो ब्रीक्स अपर अगर आप फाइब इंच वाल यहाँ पर उसका ले तो इसका ब्रीक आपको टोटल लगेगा 400 में माल लीजिए यहाँ पर टोटल स्कॉर फीट वीट वीजिस आप 8000 पीसे सब्सक्राइब यहाँ एक तो तेन थाउजन पीसे सब्सक्राइब तो थैंक्यू वाचिंग वीडियो पसंद आए तो इस्टिमेट पसंद आए तो लाइक और शेयर गर देला